इन देस वीडियो आइम गाइंग टीस्कस अबाउट स्ट्रक्ट्चर और यूजिज ऑप सैलिसिलिक एसिड को आर्थो हाइड्रोक्सी बिंजोइक इसद भी कहा जाता है देखिए अगर इसमें से हाइड्रोक्सील ग्रूप फटा दिया जाए तो यह बिंजोइक इसद है अर्थो हाइड्रोक्सी बिंजोइक एसिड सैलिसिलिक एसिड इस अ कलर लेस्ट सॉलिट मेंटिंग पॉइंट इस वन फिप्टी नाइं डिग्री सेल्सेल्स इस इस इंसॉलिबल इन कोल वाटर बद डिशॉल्स इन होट वाटर इथिनॉल एन इथर इस सब्लाइं बिलो इ इस ऑन वाटर इस सिक च बहाव अंट डवेस अच पहाद में क возможно आज खेव मेंग में का मुघल्स इस च घलत रूंच नारिप प्री टुड घ्डा इस इस एड लेट चालिट ये इस ऑन प्रूंट का ग्रिट्स टीड गल एसे टायिल जाएलिक इस इसको आप अभी आगे पढने माले हैं मेथायल जाएलेट लीनी मेंट में और कलोरीन जाएलेट तुरीट पेन आप माउफ हलस्स मुझे छाल ठीक कने मारी डवाईयों में भी जायीसिद का यूज होता है तो आप देख सकते हैं salicylic acid का कितना सारा यूज है और इसको आप लैब में भी वसे इसको वाइवा में बहुत पुछा जाता है और salicylic acid का उपयोग आप लैब में भी करते हैं और थेवरी के लिए objective के लिए सब के लिए important है कुल मिला के कहा जाए तो salicylic acid बहुत important topic है इसलिए इसको अचे से याद रखेगा इसके uses के सांसे properties को भी ध्यान में रखेगा और diagram तो बिल्कुल भी नहीं भूलना structures का बहुत important है and this is the end of the video and here is a quote concentrating on one thing at a time may be the single most important factor in achieving flow successful होने के लिए या किसी goal को achieve करने के लिए आपको flow बनाए रखना जरूरी है एक flow में होना जरूरी है देखिए flow का मतलब है consistency maintain करके चलना और flow को maintain करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि आप single एक सिंगल टास्क पर focus करें एक समय में एक ही काम करें और दस कामों की और भागेंगे तो कोई भी काम पूरा नहीं हो पाएगा है ना इसलिए एक समय में एक काम करें और जो भी कर रहे हैं उसको अच्छे से करें यही तरीका है flow को maintain करने का and consistency is the key to success यह याद रखेगा और focus बनाय रखेगा अपने काम पर follow one course until success thank you so much like share and subscribe to UG Pharma Guide